विवादों में घिरी संजे लिला भनसाली की महत्वकांशी फिल्म पदमावत को लेकर मचे हांगामे पर बॉलिवूड एक्टरस रेनुका सहाने ने भी अपनी राय रखी उन्होंने फेस्बुक के जरिये पदमावत के विरोध के खिलाफ अपना गुसा जग जाहिर किया फेस्बुक पर रेनुका ने कुछ लिखा ही नहीं बलकि तस्वीरों के जरिये ये बताने की कोशिश की कि फिल्म को नहीं बलकि समाज की कुरूतियों पर बैन लगना चाहिए रेनुका ने अपने पॉस्ट में फिल्म के विरोध को लेकर चल रहे प्रदर्शन की एक तस्वीर पॉस्ट की जिस पर बैन पदमावत लिखा था और उसे लाल रंग से क्रॉस भी किया हुआ था उसी तस्वीर पर रेनुका ने अपनी तीन तस्वीरे पॉस्ट की थी जिसमें उनके हाथ में छोटे छोटे कागस के टुकडों पर लिखा है रेप, भूर हत्या और योन उत्पीडन को बैन करिये इन तीनों तस्वीरों में रेनुका के चहरे पर गुसा साफ नजर आ रहा था गोर तलब है कि रेनुका अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपनी बेबाकी के लिए भी चर्चा में रहती है बतादें की तमाम विरोधों और मुश्किलों को जहलते हुए पदमावद 25 जनवरी को सिनेमा घरों में रिलीज होने जा रही है इस फिल्म में दिपिका पादुखौन, रनवीर सिंग, अलावदिन खिल जी और शाहिद कपूर, राजा रतन सिंग की भूमिका में नजर आएंगे खास रिपोर्ट में इतना ही